हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solution। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर थ्री की, जो कि MPS यानी फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं उनके भी कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमारे लिए भी कुछ वीडियोस बना दीजिए। सो गाइस, आप सभी की डिमांड पर ये वीडियो हाजिर है MpS002 की यूनिट नंबर थ्री, मार्क्सवादी और अन्य विप्लववादी। इस पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में और आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। इस चैप्टर के जो बेसिक है, इंट्रोडक्शन है, इसको हम पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। ये जो इसका 3.2 है, हम आज इसको कंप्लीटली कंप्लीट कर लेंगे आज की इस नई वीडियो में। अगर आप लोगों को इस वीडियो से कोई भी वैल्यू मिले तो आप अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करना और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करना, ताकि आप लोग, बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर नोट्स नोट्स, तो नोट्स भाई आप लोगों के लिए यही है, आपकी बुक में सबसे अच्छा आंसर लिखा है। यहाँ पर मैं आप लोगों को डिफाइन कर दूंगा किस तरीके से किस चीज़ को समझते हुए चलना है, और आप लोग कोई भी नीरज गुली बाबा ऐसी कोई पुस्तक आपको खरीदने की जरूरत नहीं है, क्योंकि IGNOU का जो कंटेंट है वो बेस्ट है। आप अपने टीचरों से भी पूछेंगे तो आप लोगों को वो यही सजेस्ट करेंगे। तो नाउ यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ कि भाई अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन में मार्क्सवादी उपागम। अब ये पहली बात तो मार्क्सवादी उपागम क्या है, तो आप लोगों को यहाँ पर पहली बात ये पता चलना चाहिए कि भाई पेपर में कई बार आ जाता है कि भाई अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन में मार्क्सवादी उपागम की व्याख्या करिए। क्वेश्चन तो सिंपली इस तरीके से बनेगा। तो भाई आप लोगों का आंसर कुछ इस तरीके से शुरुआत होगा। मार्क्सवादी एक ऐसी विचारधारा जिसको जनक कार्ल मार्क्स और एंजल्स को माना जाता है, उन्होंने एक ऐसी पूंजीवादी के विरुद्ध एक ऐसी अवधारणा प्रस्तुत करी थी जिसके अंदर वर्ग संघर्ष और साथ ही साथ इसके अंदर आप एक चीज़ और इंक्लूड करोगे, एक तो वर्ग संघर्ष और दूसरा जो मानव मूल्य हैंगे उसका जब शोषण होता है तो उसके खिलाफ में ये विचारधारा आई थी। वर्ग संघर्ष का मतलब अमीर वर्ग जो है, जो बुजुर्गा वर्ग है, वो हमेशा सर्वहारा और गरीब वर्ग का शोषण करता है, ना केवल शासन से, ना केवल आर्थिक व्यवस्था से, बल्कि अन्य ऐसे समाज में कई व्यवस्थाएं बना रखी है मार्क्सवादियों के अनुसार पूंजीवादी व्यवस्था में कि भाई उसकी वजह से गरीब लोगों का शोषण लगातार किया ही जाता है। अब यहाँ पर आप समझेंगे कि मार्क्सवादी सिद्धांत में कुछ ऐसे भी वो लोग हैं, कुछ ऐसे भी विषय थे जिन्हें बहुत ही ज़्यादा बड़ी कमी के रूप में देखा जाता था, और जो लोग पूंजीवादी सिद्धांत का अनुसरण करते थे उनका कहना था मार्क्सवाद जो है ये कोई सिद्धांत नहीं है, बल्कि ये तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध में इनका कोई योगदान भी नहीं है, सिर्फ ये क्या करते हैं, इनकी मूल अगर विचारधारा देखें तो ये पूंजीवाद के खिलाफ रहती है, और दूसरी बात क्या है, ये वर्ग संघर्ष पे ही अड़े रहते हैं। तो इस वजह से बहुत से कोई सी भी मार्क्सवाद की विचारधारा देख लो, एक तो वर्ग संघर्ष और दूसरा पूंजीवाद का विरुद्ध, ये दो चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। तो इस वजह से इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में सिद्धांत को नहीं मानते, बहुत से लोग इसको नहीं मानते इसी वजह से। लेकिन मार्क्सवाद के अलावा बहुत सारे ऐसे भी सिद्धांत शास्त्री हैं जो इसकी आलोचना करते हैं, परंतु मार्क्सवादियों का भी कुछ कहना है। मार्क्सवादी कहते हैं कि भैया हर एक समाज में जो ये पूंजीवादी वर्ग है इसने क्या कर रखा है, अपने सामाजिक पकड़ बना रखी है और अपनी सामाजिक पकड़ के कारण में वो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा या तो धन अर्जित कर लिया या फिर शक्ति के संसाधनों पर अपना नियंत्रण कर लिया है और इन संसाधनों पर नियंत्रण करने के बाद में आज ये पूरे समाज की जो व्यवस्था है इनके हाथों में चली गई है। तो आप लोगों को इंट्रो के रूप में इतना सा ध्यान रखना है। इसके साथ साथ अब आपको ये चीज़ याद रखनी है कि दूसरी चीज़ कि भाई जो एंजल्स थे आपको ध्यान रखना है, उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है 1848 में 1848 में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। इसके अंदर एक बात करी थी कि भाई संसार के जितने भी श्रमिक हैं वो सारे एक हो जाओ और जहाँ पर यथार्थवादी और उदारवादी सिर्फ और सिर्फ शक्ति की बात करते हैं तो हमें यहाँ पर इन्होंने बताया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी कैसे जो पूंजीवाद है वो अमीर देश जो है वो दूसरे गरीब देशों का शोषण करता है। जैसे यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल के रूप में समझेंगे, कार्ल मार्क्स जो है वो ये बात कहते हैं कि भाई आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत से ऐसे देश हैं जो ताकतवर देश हैं और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत सी ऐसी संस्थाएँ बना रखी है जिसकी वजह से वो आज क्या कर रहे हैं, दूसरे देशों पर अपना पूरा का पूरा नियंत्रण जो है उन्होंने स्थापित कर रखा है। उदाहरण देंगे एक एक करके आप लोगों को, हम एक एक करके अच्छी तरीके से समझने का आप प्रयास। इसी प्रकार से ये कहते हैं कि भाई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत सारी ऐसी संस्थाएं हैं जो हमेशा अमीरों देशों का ही फेवर करती है। अगर उसमें कुछ भी अगर करना है, जैसे यूएनओ को एक एग्जांपल के रूप में ये लेते हैं, कहते हैं भाई यूएनओ भी एक ऐसी संस्था है जिसपे अमीर, विकसित और ताकतवर देशों की चलती है। जैसे वहाँ पर वीटो पावर्स की भी बात करें तो सिर्फ किस देशों के पास है, अमीर ताकतवर देश, और वो अपने निर्णय अपने हित के हिसाब से ही लेते हैं। उनको इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि भाई जो दूसरे देश के गरीब देश हैं उनको उस नीति से लाभ पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा, बस ये अपनी फ़ायदा पहुंचने वाली नीति पर समर्थन करते हैं। दूसरी चीज़ हम और भी बात करेंगे, जैसे बहुत सारी संस्थाएं हैं जो परमाणु से संबंधित है, उन्होंने बहुत सारी संधियां भी करवा रखी है कि कोई और देश, नया देश परमाणु हथियार नहीं बना सकता क्योंकि ये विश्व के लिए विनाशकारी है, परंतु आज भी इन्होंने अपने हथियार रख रखे हैं। तो भाई ये किस चीज़ को दर्शाता है कि ये अपना वर्चस्व दिखाना चाहते हैं। इसी तरीके से तो इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये बात होती है मार्क्सवाद की कि भैया हम सभी गरीब देशों को एक साथ इकट्ठित होना होगा, संगठित होना होगा, और संगठित होने के बाद ही हम क्या कर सकते हैं, ऐसी नीतियों का जो कि दमनकारी नीति है इनका हम विरोध कर सकते हैं। दूसरे एक विचारक थे जो कि रशिया के थे और वहाँ के वो पहले राष्ट्रपति भी बने थे, लेनिन जी, उन्होंने एक बुक लिखी थी साम्राज्यवाद। इसमें इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से लेनिन ने तर्क दिया था कि भाई किस तरीके से पूंजीवाद जो है वो साम्राज्यवाद को बढ़ाता है और पूंजीवाद की वजह से पूंजीवादी जो, जो है वो नए नए बाजार, कच्चे माल के तलाश में नए नए स्थानों पे जाता है। पहले लोगों को उस चीज़ के आदी बनाए जाते हैं और दूसरी बात में फिर उस पर टेक्निकली अगर हम देखें तो आज भी नव उपनिवेशवाद स्टार्ट हो चुका है। आज हम उनकी ऐसी ऐसी ज़रूरत की चीज़ें पे पूरी फुल्ली उन पे डिपेंडेबल है और हमारी उस ज़रूरत वैसी ज़रूरत होने के कारण आज हमसे वो बहुत ज़्यादा लाभ कमा रहे हैं, हमसे बहुत ज़्यादा महंगी महंगी चीज़ें आज हम उनसे खरीद रहे हैं, क्योंकि हम आदी हो चुके हैं, इसके बगैर हमारा संसार नहीं चल सकता, हमारा जीवन नहीं चल सकता, और इस बात का उनको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। ये इसके अंदर बताया गया है। इसके साथ साथ मार्क्सवाद के कुछ उपागम है, आप लोगों को उपागम समझना है तो भाई मार्क्सवाद चार पांच बातों पर बहुत ज़्यादा जोर देता है। सबसे पहला है संपूर्णता। इसमें ये कहते हैं कि मार्क्सवाद मानते हैं कि भाई सामाजिक विश्व में संपूर्णता होनी चाहिए, सब में एकता होनी चाहिए, सब के सब लोग एक जैसे होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो विश्व के अंदर ही हम देखते हैं कि अलग-अलग देश अलग-अलग कैटेगरी के, कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई ताकतवर है, कोई कमज़ोर है, किसी की अर्थव्यवस्था बहुत नीचे है। तो भाई ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, पूरे विश्व में संपूर्णता होनी चाहिए। और ये जो ताकतवर देश है वो ताकतवर भी सिर्फ इस वजह से है क्योंकि बाकी देश गरीब है, उनको ऐसी नीतियाँ उनके लिए वो बनाते हैं ताकि वो गरीब ही रहें और वे हमेशा अमीर बनते रहें। दूसरी चीज़ है भौतिकवादी सिद्धांत व्याख्या करते हैं कि भाई ये कहते हैं हमें कैसे टाइम पे जाना पड़ेगा। भौतिकवादी की एक ऐसी अवस्था थी जिसके अंतर्गत हर एक मनुष्य जो था वो समान था, ना कोई अमीर था ना कोई गरीब था। तो इस तरीके से अगर हम भौतिकवादी अवस्था में जाते हैं तो हमारी अर्थव्यवस्था भी एक जैसी हो जाएगी और साथ साथ हम सब क्या है, जितने भी उत्पादित वस्तु हैं जिनका हम यूज़ करते हैं रोज़मर्रा में, इसका उत्पादन और इसका यूज़ हर कोई समान रूप से सभी संसाधनों के आधार पर कर सकते हैं। दूसरा आर्थिक आधार, आर्थिक आधार कहना चाहिए कैसा होना चाहिए, वर्ग संघर्ष बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जो यहाँ पर इन्होंने एक्सप्लेन करते हुए कहा है कि समाज में क्लास नहीं होना चाहिए, वर्ग नहीं होना चाहिए। अगर समाज में वर्ग है तो ये संघर्ष हमेशा कार्यरत रहेगा, ये संघर्ष हमेशा चलता रहेगा और इस संघर्ष को हम चाहकर भी खत्म नहीं कर पाएंगे। तो भाई हम लोगों के लिए क्या ज़रूरी है, सरकार के लिए क्या सुनिश्चित करना आवश्यक है? सरकार के लिए ये सुनिश्चित करना बहुत आवश्यक है कि भैया वर्ग संघर्ष ना होना चाहिए। और इसके अलावा बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आप लोगों से पूछे जाते हैं कि भाई मार्क्सवाद किस तरीके से विप्लववाद जो साम्राज्यवाद है, नवउपनिवेशवाद है, इस सब के ऊपर भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इसके बारे में हम अलग से वीडियोस में बात करेंगे। मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके कि भाई आप लोगों को आज की इस नई वीडियो से क्या लाभ मिला या आप लोगों को क्या फ़ायदा हुआ। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना, क्योंकि ना केवल आप लोगों के अच्छे मार्क्स के लिए बल्कि अच्छे एक वे में, प्रॉपर मैनर में आप लोगों को कैसे स्ट्रेटेजी रखनी है, कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे तैयारी करनी है, तो आप लोग उसको भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। चलिए गाइस, मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।